स्वागत है आप सभी का E-Learning With Durgesh में। गणित शिक्षण के महत्वपूर्ण क्लास में मैं मुकेश आप सभी का स्वागत करता हूँ। फ्रेंड, पिछली क्लास में हम लोगों ने डिस्कस किया था दो महत्वपूर्ण विधियों के बारे में, गणित शिक्षण से संबंधित दो महत्वपूर्ण विधियों के बारे में हम लोगों ने पिछली क्लास में पढ़ लिया था। आज उस क्लास को कंटिन्यू करेंगे। पिछले क्लास में हम लोगों ने आगमन विधि के बारे में तथा संश्लेषण विधि के बारे में पढ़ लिया था। आज एक नई विधि के बारे में हम लोग पढ़े हैं जिसका नाम है निगमन विधि। निगमन विधि आगमन विधि की विपरीत विधि कह सकते हैं। निगमन विधि को आगमन विधि की विपरीत विधि की श्रेणी में हम रख सकते हैं, क्योंकि इस विधि को अगर हम पढ़ेंगे तो हम इसमें देखते हैं कि जो नियम होता है वह आगमन विधि के जस्ट विपरीत होता है। चलिए देर नहीं करते हैं, क्लास को प्रारंभ करते हैं और पढ़ते हैं आगमन विधि के बारे में, सॉरी निगमन विधि के बारे में। जी हाँ, देखिए निगमन विधि क्या होता है। निगमन विधि को आगमन विधि की पूर्णतया विपरीत विधि कह सकते हैं। जी हाँ फ्रेंड, यह आज जो निगमन विधि होता है वह आगमन विधि की पूर्णतः विपरीत विधि होती है। इसमें बालकों को पहले नियम बता दिया जाता है, तत्पश्चात उदाहरण प्रस्तुत किया जाता है, किया जा, जाता है। पहले अध्यापक छात्रों को नियम बताकर उनको रटाता है, तत्पश्चात उदाहरणों के द्वारा पुष्टि करवाता है। सिंपल सी बातें हैं, बहुत बेसिक सा कॉन्सेप्ट है फ्रेंड। जहाँ हम आगमन विधि में बात करते थे कि पहले नियम के बारे में, फिर सॉरी पहले उदाहरण के बारे में, फिर नियम तक पहुँचते थे, लेकिन यहाँ इसकी विपरीत चीज़ें हो रही हैं। पहले हम लोग क्या करते हैं, पहले हम लोग नियम बताते हैं, नियम बच्चों से रटवाते हैं, उसके बाद क्या करते हैं हम एग्जाम्पल के माध्यम से नियम का इम्प्लीमेंट मतलब नियमों का जो है प्रयोग करवाते हैं, उसके बाद बच्चों को जो है चीज़ें सिखाते हैं। जैसे फॉर एग्जांपल हम कह सकते हैं कि जैसे हमने बच्चों को स्थानीय मान, स्थानीय मान का पहले नियम बता दिया, ठीक है, स्थानीय मान का पहले हमने मतलब बच्चों को नियम बता दिया कि देखो इकाई का स्थान, इकाई के स्थान को एक से गुणा करते हैं, किसी भी संख्या में इकाई का स्थान निकालने के लिए एक से गुणा करते हैं, दहाई का स्थान निकालने के लिए दस से गुणा करते हैं, सैकड़े का स्थान निकालने के लिए सौ से गुणा करते हैं, हज़ार का स्थान निकालने के लिए एक हज़ार से गुणा करते हैं। तो ये हमने पहले नियम बता दिया। उसके बाद संख्याओं को तोड़ तोड़ के उसके एग्जाम्पल के तरीके से उसको बताते हैं कि ये चीज़ ऐसे ऐसे होता है। तो हम लोग क्या करते हैं, पहले उसको नियम रटवा देते हैं कि हाँ इस तरीके से करते हैं, उसके बाद क्या आता है उसको एग्जाम्पल के माध्यम से सरल तरीके से उसको बताते हैं। तो यही होता है फ्रेंड आपका निगमन विधि। पुनः देखेंगे कि निगमन विधि आगमन विधि की पूर्णतः विपरीत विधि होती है। इसमें बालकों को पहले हम नियम बता देते हैं, तत्पश्चात क्या करते हैं हम उनके सामने उदाहरण प्रस्तुत करते हैं जो हमारे नियम से जुड़े रहते हैं, क्योंकि जो नियम हमने उनको बतवाया है नियम को अच्छे तरीके से हम लोग क्या करते हैं उनके बोध में जो है मतलब उनके मस्तिष्क में उनको क्या करते हैं हम लोग क्या करते हैं उसे अच्छे तरीके से उन्हें अवधारण करा देते हैं, मतलब उसकी समझ उसको जो है बहुत अच्छे तरीके से करा देते हैं, जिससे क्या है कि जब हम जब हम उस नियम के आधार पर उनको प्रश्न हल करवाएं, उनको समस्या हल करवाएं, तो।
वह उसको आसानी से सीख सकें और उसका जो है वह प्रयोग कर सकें। तो इस प्रकार का माइंड मेकअप हम उनका बना देते हैं कि समस्या समझने में उनको ज़रा सा भी देर न लगे और चीज़ों को उस नियम के थ्रू आसानी से कर पाएँ। इस प्रकार से हम उनको जो है तैयार करते हैं और इस प्रकार से हम नियम को उठाते हैं और उनको जो है एग्जाम्पल भी देते हैं। लेकिन नियम बताने के पश्चात, नियम बताने के पश्चात हम क्या करते हैं, उनको सरल से सरल एग्जाम्पल भी देते हैं कि जिसमें वो नियम जुड़ा रहता है, क्योंकि नियम को हमने पहले बता दिया है, यदि एग्जाम्पल में नियम रहेगा नहीं रहेगा तो नियम का रिवीजन वो नहीं कर पाएंगे। तो प्रत्यास्मरण कराना अत्यंत आवश्यक है, क्योंकि प्रत्यास्मरण कराने से ही बच्चे चीज़ों को समझ पाते हैं। तो ये तो बात हुई। देखिए हाँ, इसमें रटनाया भी जाता है, मतलब इसमें नियम को क्या होता है रटाया भी, क्योंकि नियम क्या होता है एकदम नया होता है और बच्चे इसको पहले से जानते नहीं हैं। किसी भी विषय वस्तु का जो नियम होता है वो बिल्कुल नया होता है और बच्चे उससे परिचित नहीं हैं, इसलिए क्या होता है उनको रटवाया जाता है, उनको मतलब अच्छे तरीके से एक तत्वाधान कराया जाता है, अच्छे तरीके से संज्ञान में लेके आया जाता है कि इस नियम को इस तरीके से हम करते हैं, इस तरीके से समस्या समाधान होती है। आगे द्वारा पुष्टि करते हैं, ठीक है। लैंडल महोदय ने इस बारे में भी अपने कथन दिया, इनके कथन को भी देखते हैं कि लैंडल महोदय का क्या कहना है। तो निगमन विधि द्वारा, निगमन विधि द्वारा शिक्षण में पहले परिभाषा या नियम सिखाया जाता है, तत्पश्चात उसके अर्थ का अर्थ का सावधानी से स्पष्टीकरण किया जाता है और अंत में तथ्यों का प्रयोग करके पूर्णतः स्पष्ट किया जाता है, ठीक है। पुनः इसको देखेंगे फ्रेंड, लैंडल महोदय ने निगमन विधि के बारे में क्या कहा है। तो इनका कहना फ्रेंड कि निगमन विधि द्वारा शिक्षण में पहले परिभाषा या नियम सिखाया जाता है, तत्पश्चात उसके अर्थ का सावधानी से स्पष्टीकरण किया जाता है और अंत में तथ्यों का प्रयोग करके उसे पूर्णतः स्पष्ट किया जाता है। बहुत ही कह सकते हैं कि पूरे तरीके से इन्होंने निगमन विधि को निचोड़ दिया है और एक सरल अर्थ में हमारे सामने एक परिभाषा प्रस्तुत कर दी है। यदि इनकी परिभाषा को यह समझ लिया आपने तो पूरी निगमन विधि को आपने समझ लिया। पुनः देखिए क्या कहा इन्होंने कि निगमन विधि द्वारा शिक्षण कर में पहले हम लोग परिभाषा बता देते हैं, पहले हम लोग नियम की जानकारी बच्चों को करा देते हैं, तत्पश्चात क्या करते हैं हम उसके सावधान उसके अर्थ का सावधानी से स्पष्टीकरण करते हैं। मतलब इस तरीके से हम उस नियम को उस नियम को बच्चों के संज्ञान तक ले जाते हैं कि बच्चे को उसको समझने में ज़रा सा भी देर न लगे और आसानी से बच्चे उस नियम को संज्ञान में ले पाएँ और समस्याओं का समाधान कर पाएँ। और साथ ही साथ हम कुछ ऐसे उदाहरण का भी प्रयोग करते हैं जो बच्चों के मस्तिष्क के मतलब बच्चों की बोध पे आधारित हो, मतलब बच्चों के बोध से बोध से मतलब मिलते जुलते हों, उनके बोध क्षमता के आधार आधार की एग्जाम्पल हों, ठीक है, जिससे क्या है बच्चे अपने आप को उस उदाहरण के थ्रू जोड़ पाएँ और समस्या को समझ पाएँ। और इस प्रकार से हम पूर्णतः क्या है नियम का स्पष्टीकरण करते हैं। चलिए भाई, निगमन विधि को लेकर जो नियम है उनको स्पष्ट करने के लिए चार महत्वपूर्ण पद होते हैं। इन पदों के द्वारा ही क्या है निगमन विधि को स्पष्ट किया जाता है और बच्चों को निगमन विधि की जानकारी दी जाती है। चलिए देखिए एक एक करके इनके बारे में जानते हैं।
चलिए, तो देखिए पहला पॉइंट है फ्रेंड, नियम या सिद्धांत प्रस्तुतिकरण करना। पहला फ्रेंड नियम या सिद्धांत प्रस्तुतिकरण करना। दूसरा है नियम या सिद्धांत का प्रयोग या उदाहरण देना। तीसरा है निष्कर्ष निकालना और चौथा है सत्यापन। यहाँ फ्रेंड चार पद होते हैं, महत्वपूर्ण पद होते हैं, जिनके द्वारा निगमन विधि को अप्लाई किया जाता है, बच्चों को निगमन विधि के द्वारा शिक्षण कराया जाता है। कौन कौन से वो चार पद हैं देख लीजिएगा आप सभी लोग। पहले नियम या सिद्धांत का प्रस्तुतिकरण, मतलब सबसे पहले हम बच्चों के सामने जिस नियम के बारे में सिखाने वाले हैं उसका जो है सबसे पहले हम बच्चों को उसके बारे में बताते हैं, मतलब उसको ब्लैक बोर्ड या सैम्पल में या जिस भी माध्यम से हम लोग चाहें उस माध्यम से बच्चों को पहले उस नियम से परिचित करवाते हैं, अर्थात उस नियम का प्रत्यक्ष रूप से जो है प्रस्तुतिकरण बच्चों के सामने करते हैं। तत्पश्चात क्या करते हैं, उसके प्रयोग, उस सिद्धांत के प्रयोग प्रयोग या उससे उसके उदाहरण से परिचित करवाते हैं। मतलब क्या है कि ऐसे हम उदाहरणों का सहारा लेते हैं जो हमारे उस नियम से जुड़े हुए हों, जो बच्चों को उस नियम को, उस सिद्धांत को समझने में सहायता प्रदान करें, सरलता से बच्चे उसको समझ पाएँ। इस प्रकार के उदाहरणों का सहारा हम लेते हैं दूसरी दूसरे चरण में। मतलब ये चरण है निगमन से शिक्षण के, ठीक है, निगमन विधि से शिक्षण के ये चरण हैं। क्या करेंगे, पहले आप क्या करेंगे, प्रस्तुतिकरण करेंगे, उसके पश्चात उसे आधारित उदाहरण देंगे, तत्पश्चात हम निष्कर्ष निकालेंगे, तत्पश्चात तत्पश्चात हम लोग क्या करते हैं, निष्कर्ष निकालते हैं और निष्कर्ष निकालने के पश्चात हम लोग सत्यापन करते हैं कि वास्तव में बच्चे को निगमन विधि से कितनी, मतलब निगमन विधि के द्वारा बच्चों ने कितना शिक्षण किया, कितना हमारा शिक्षण सफल रहा, इस बात का सत्यापन भी इसके अंत में हम लोग करते हैं। ठीक है फ्रेंड, निष्कर्ष के अंतर्गत हम ये निकालते हैं कि बच्चा चीज़ों को कितना समझ पाया, मतलब निगमन विधि द्वारा हमने जो नियम उसको बताए हैं, जो एग्जाम्पल का हमने सहारा लिया, जो उदाहरण हमने उसको बताए हैं, उसको कितनी हद तक वह समझ पाया, कितनी जानकारी उसको इस बात की हुई। तो ये सारी बातें हम लोग भी क्या करते हैं, उसका जो है एक हल्का फुल्का मोटा मोटी जो है निष्कर्ष निकालते हैं और तत्पश्चात हम ये फाइनली क्या करते हैं, फीडबैक के माध्यम से, मतलब बच्चों के से प्रश्न करेंगे और उत्तर के माध्यम से हम इस बात की पुष्टि करते हैं, इस बात को सत्यापित करते हैं कि बच्चा वास्तव में कितना समझ पाया, किस हद तक उसको इस नियम की जानकारी हुई, किस हद तक उस नियम को उपयोग कर पा रहा है। ये बातें जो है हम इसके विधि से इसमें निकालते हैं। तो चार चरण हैं, चार चरण जरूर याद रखिएगा। नियम सिद्धांत का प्रस्तुतिकरण, नियम या सिद्धांत का प्रयोग और उदाहरण देना, तीसरा है निष्कर्ष निकालना और चौथा है सत्यापन। तो ये चार चरणों में जो है निगमन विधि की प्रक्रिया चलती है। आगे बढ़ेंगे, इस विधि में हम कुछ शिक्षण सूत्रों का भी प्रयोग करते हैं। या फ्रेंड, इस विधि में हम लोग क्या करते हैं, कुछ शिक्षण सूत्रों का भी प्रयोग करते हैं। ये शिक्षण सूत्र भी आपके लिए बेहद इंपॉर्टेंट है, क्योंकि कभी-कभी सीधे तौर से हमसे पूछ लिया जाता है कि निम्न से कौन सा शिक्षण सूत्र निगमन विधि के अंतर्गत प्रयोग किया जाता है। तो चार विकल्प हमको दिए रहेंगे और उसमें से हमको चयन करना पड़ेगा। तो इसलिए ये चीज़ें हमारे लिए जानना बेहद आवश्यक हो जाता है कि कौन-कौन से शिक्षण विधि का प्रयोग हम लोग निगमन विधि के शिक्षण के अंतर्गत कर सकते हैं। चलिए फ्रेंड, पहला है अज्ञात से ज्ञात की ओर, दूसरा है सामान्य से विशिष्ट की ओर, तीसरा है सूक्ष्म से स्थूल की ओर और चौथा है सिद्धांत से नियम की ओर। या फ्रेंड, सिद्धांत से नियम की ओर कह तरीके कह सकते हैं एक तरीके से आगमन विधि के आगमन विधि में जो भी शिक्षण सूत्र हम लोग प्रयोग करते थे उन सभी शिक्षण सूत्र का विपरीत शिक्षण सूत्र इसमें प्रयोग किया जाता है। उसमें हम लोग ज्ञात से अज्ञात की तरफ कर, सॉरी, उसमें हम लोग क्या है, ज्ञात से अज्ञात की ओर शिक्षण सूत्र का प्रयोग करते थे, लेकिन यहाँ जस्ट उसका विपरीत है। हम यहाँ पर अज्ञात से ज्ञात की तरफ पढ़ते हैं, वहाँ ज्ञात से अज्ञात था, यहाँ अज्ञात से ज्ञात है। माइनस का डिफरेंट है, समझिएगा। यहाँ विशिष्ट सामान्य, यहाँ सामान्य से विशिष्ट है। वहाँ स्थूल से सूक्ष्म की तरफ था, यहाँ सूक्ष्म से स्थूल की तरफ है। वहाँ सिद्धांत से उदाहरण की ओर था, या सॉरी, वहाँ उदाहरण से सिद्धांत की ओर था, यहाँ सिद्धांत से उदाहरण की ओर है। ये सारे यहाँ पर डिफरेंट है। तो मतलब ये चीज़ें आप सभी लोग सारे शिक्षण सूत्र से परिचित ही हैं, इसमें कुछ बताने की आवश्यकता आपको नहीं है। फिर भी एक बार हम ओवरव्यू इसका ले लेते हैं कि अज्ञात से ज्ञात की ओर शिक्षण सूत्र क्या कहता है। देखिए, मतलब जो बातें बच्चों को ज्ञात नहीं हैं, सबसे पहले उनको संज्ञान में उसको लाते हैं, उसके बाद उनकी धीरे धीरे करके उसके ज्ञात चीज़ें जो हैं उनको सहारा लेते हुए हम अज्ञात बातों का प्रत्यास्मरण उनको कराते हैं। नेक्स्ट है सामान्य से विशिष्ट करो, मतलब क्या है, पहले सामान्य रूप से हम उसको नियम की जानकारी देते हैं, उसके बाद एक एक करके उस नियम की विशेषताओं से बच्चों को परिचित कराते हैं कि इस नियम का उपयोग किस किस तरीके से किया जा सकता है, कौन कौन से समस्याओं का समाधान इसके द्वारा किया जा सकता है। आगे सूक्ष्म से स्थूल की ओर, मतलब क्या है, पहले थोड़े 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 मतलब छोटा छोटा नियम उसको बताएंगे, ठीक है, थोड़ा थोड़ा नियम बताएंगे, उसके बाद फिर हम धीरे धीरे क्या है उसको समस्याओं का समाधान करते हुए उसके नियम के पूर्ण नियम के पूर्ण रूप से उसका परिचय करवाते हैं और तब जाकर उसकी मुख्य समस्या का समाधान हम लोग करते हैं। मतलब क्या है, नियम को तोड़ तोड़ कर उसके सामने प्रस्तुत करते हैं और उसके बाद मुख्य नियम की जानकारी उसको करवाते हैं। तो ये हमारा क्या होता है, सूक्ष्म से स्थूल की ओर। अगला है सिद्धांत से उदाहरण की ओर का मतलब होता है फ्रेंड कि सबसे पहले बच्चों को नियम या सिद्धांत के बारे में अवगत कराते हैं, तत्पश्चात उदाहरणों के माध्यम से उस नियम और सिद्धांत को सरल बनाने का प्रयास करते हैं और बच्चों को समस्याओं का समाधान करते हैं। ये थे चार महत्वपूर्ण शिक्षण का सूत्र जिसका हम लोग प्रयोग करते हैं निगमन विधि के अंतर्गत। तो आगमन विधि, संश्लेषण विधि और निगमन विधि, इन तीन महत्वपूर्ण विधियों के बारे में हम लोग पढ़ चुके हैं, लेकिन अभी ये विधि हमारी कंप्लीट नहीं हुई। अभी इसके महत्व को हम देखेंगे, उसके बाद महत्व का मतलब इसको गुण भी कह सकते हैं, इसको गुण को भी देखेंगे और उसको दोष को देखेंगे, तब जाकर हमारा यह नियम कंप्लीट होगा। चलिए देखते हैं।
चलिए फ्रेंड, अब इसके महत्व को देखते हैं। निगमन विधि में समय की बचत होती है। जी हाँ, जहाँ हमारा संश्लेषण विधि अत्यंत समय लेता था, अत्यंत खर्चीला था, समय को मतलब ज़्यादा उसमें समय लगता था, वहाँ ये निगमन विधि क्या है, समय की बचत करता है। इंपॉर्टेंट पॉइंट है फ्रेंड, आप इसको जो है अपना नोट कर सकते हैं, इसको जो है माइंड में रख सकते हैं कि जो निगमन विधि होती है वह समय की बचत करता है, इसमें समय की बचत होती है। ठीक है, कम समय में अत्यधिक प्रश्नों को याद कराया जा सकता है। ठीक है, इसमें क्या होता है फ्रेंड, पॉइंट वाइज करिएगा मेरे साथ आप लोग, कि कम समय में हम लोग क्या करते हैं, अधिक प्रश्नों को याद कराया जा सकता है इसके द्वारा। साथ ही साथ इसमें छात्रों की इसमें छात्रों की स्मृति में वृद्धि भी होती है। ठीक है, इसमें छात्रों की स्मृति में वृद्धि भी होती है। आगे बढ़ेंगे। जी हाँ, चलिए, कुछ ये चीज़ें स्पष्ट नहीं आ रही हो पा रही हैं तो बस इतना ही करते हैं। चलिए अगली विधि के बारे में पढ़ते हैं फ्रेंड, विश्लेषण विधि के बारे में। ठीक है, ये थोड़ा सा आगे पीछे हो गया है, उसके लिए थोड़ा सा प्रॉब्लम हो रहा है, तो आप मान चलिएगा कि आगमन विधि के जस्ट बाद हम लोग निगमन विधि पढ़े थे, सॉरी संश्लेषण विधि पढ़े थे और संश्लेषण के बाद निगमन, लेकिन क्रम उनका होना चाहिए कि आगमन और निगमन के बाद फिर संश्लेषण फिर विश्लेषण, लेकिन ये थोड़ा सा क्रम आगे पीछे हो गया, बट आपको समझाने में थोड़ा भी प्रभाव नहीं पड़ेगा कि आप चीज़ों को उसी फ्लुएंसी में समझेंगे जैसे आप संश्लेषण। मैं बार बार आपको रिवीजन कराता रहूँगा कि संश्लेषण विधि का क्या रोल है, क्या महत्व है और विश्लेषण विधि का क्या महत्व है। तो हमने आज जैसे आपको बताया था कि संश्लेषण का मतलब क्या होता है। संश्लेषण का मतलब होता है इकट्ठा करना। मैंने आपको बताया था ना कि संश्लेषण का मतलब क्या होता है कि चीज़ों को इकट्ठा करना, मतलब छोटे छोटे भाग को इकट्ठा कर कर जो जो निर्णय पर हम पहुँचते थे, जो समस्या के समाधान में हम पहुँचते थे, वह हमारा क्या होता था, संश्लेषण होता था। विश्लेषण जस्ट उसी का अपोजिट होता है। हम यहाँ पर क्या करते हैं, समस्याओं को छोटे छोटे हिस्सों में बांटकर उसके समाधान ढूंढने का प्रयास करते हैं। चलिए, ये एक हल्का सा ओवरव्यू है विश्लेषण विधि का, इसको जानते रहिएगा, इसको समझते रहिएगा। यह आपको विश्लेषण विधि को समझने में, विश्लेषण विधि द्वारा शिक्षण को समझने में काफ़ी मदद करेगा। चलिए क्लास प्रारंभ करते हैं और इसकी विश्लेषण विधि के अंतर्गत हम लोग पढ़ते हैं। जी हाँ, विश्लेषण विधि में किसी समस्या को छोटे छोटे भागों में विभक्त करके विश्लेषण कर उसे हल करने का प्रयास किया जाता है। वही बातें मैंने क्लास के प्रारंभ में आपको बताया कि इसमें हम लोग करते क्या हैं कि इसमें क्या करते हैं, समस्याओं को हम लोग छोटे छोटे भागों में बांटकर विभक्त करते हैं, मतलब बांटते हैं और विश्लेषण कर उसे हल करने का प्रयास किया जाता है। इस प्रकार रेखा गणित, अंक गणित और बीज गणित की समस्याओं का हल खोजने के लिए विश्लेषण विधि का प्रयोग किया जाता है। इस विधि में हम अज्ञात से ज्ञात की ओर चलकर समस्या का समाधान, समस्या के समाधान का प्रयास करते हैं। मोस्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट है ये, ये जो विधि है, शिक्षण विधि है, ये हमारे लिए बेहद महत्वपूर्ण है। क्योंकि फ्रेंड इसमें क्या करते हैं, हम सबसे पहला और सबसे प्रमुख कार्य जो करते हैं वह करते हैं कि समस्याओं को छोटे छोटे हिस्सों में बांट देते हैं। जब समस्याओं को छोटे छोटे हिस्से में बांट दिया जाता है तो उसका हल खोजना थोड़ा सा सरल हो जाता है अपेक्षाकृत पूरी समस्या की वजह। पूरी समस्या की अगर आप हल खोजेंगे तो थोड़ी सी थोड़ा सा हमें क्या होगा, एक्स्ट्रा माइंड खर्च करना पड़ेगा। लेकिन वही समस्या को हम लोग क्या है, अगर छोटे छोटे हिस्सों में बांट देते हैं तो छोटी छोटी समस्याओं का हल करना हमारे लिए थोड़ा सा ईजी हो जाता है। इसी प्रकार यहाँ पर विश्लेषण विधि में हम क्या करते हैं, समस्याओं को छोटे छोटे भागों में बांट देते हैं, विभक्त कर देते हैं, फिर विश्लेषण कर उसके हल हल का हल उसे हल करने का प्रयास किया जाता है। इस प्रकार हम लोग क्या करते हैं, मोस्ट इंपॉर्टेंट रेखा गणित, अंक गणित और बीजगणित की समस्याओं का हल खोजने के लिए विश्लेषण विधि का प्रयोग किया जाता है। इस विधि द्वारा हम अज्ञात से ज्ञात की ओर शिक्षण सूत्र का प्रयोग करके समस्या का समाधान समाधान करने का प्रयास करते हैं। आगे, इस विधि में छात्र स्वयं इस बात की खोज करता है कि उसे किसी समस्या को हल करने के लिए कौन-कौन सी बातों का ध्यान रखना चाहिए। ठीक है फ्रेंड, इस विधि में छात्र स्वयं इस बात की खोज करता है कि किसी समस्या को हल करने के लिए कौन-कौन सी बातों का ध्यान रखना चाहिए, मतलब कौन-कौन सी बातें उसके लिए महत्वपूर्ण होती हैं, कि मतलब किस किस तरीके से उसको ये ध्यान देना है कि हाँ हाँ ये बातें इस समस्या के समाधान के लिए महत्वपूर्ण, तो इन सब सारी बातों का भी ध्यान उसको रखना चाहिए। आगे इसके महत्व के बारे में पढ़ेंगे उसके, चलिए तो देखिए कुछ महत्व है इसके, इसको देख लेते हैं। विश्लेषण विधि तार्किक और वैज्ञानिक विधि है। बालकों में यह वैज्ञानिक दृष्टिकोण पैदा करती है। इस विधि में बालक अत्यधिक क्रियाशील रहते हैं। ठीक है, ये तीन महत्वपूर्ण पॉइंट है फ्रेंड, इसको फिर से रिवीजन करिएगा क्योंकि यहीं से प्रश्न बनेंगे कि निम्नलिखित में से कौन सी विश्लेषण विधि की विशेषताएं हैं। तो देखिए यही चार ऑप्शन आपको दिए रहेंगे, तीन चार ऑप्शन, तो उसी में से आपको चयन करना पड़ेगा। पहला है विश्लेषण विधि और तार्किक और वैज्ञानिक विधि। फ्रेंड कहने का मतलब क्या होता है कि जब छोटे छोटे हिस्सों में समस्याओं को बांटा जाएगा तो बच्चे छोटी छोटी समस्याओं का हल ढूंढने के लिए तर्क वितर्क करेंगे, तो इससे तार्किक विकास होगा। और जब वे तर्क वितर्क द्वारा किसी आंसर, किसी उत्तर को पर पहुंचेंगे तो उससे उनमें वैज्ञानिकता भी आएगी, मतलब उसमें वैज्ञानिक चिंतन का भी प्रभाव दिखेगा, अर्थात बच्चों की जो वैज्ञानिक सोच है वह भी विकसित होगी। तो इसलिए कह सकते हैं तार्किक और वैज्ञानिक विधि है। बालक में वैज्ञानिक दृष्टिकोण पैदा होता है, मतलब विज्ञान जिस प्रकार से बच्चों को सोचने के लिए विवश करता है, उसी प्रकार से इस विधि द्वारा हम बच्चों को गणित के संदर्भ में सोचने के लिए मजबूर करते हैं। इसलिए कहते हैं कि यह बच्चों में वैज्ञानिक दृष्टिकोण पैदा करता है। नेक्स्ट, इस विधि से बालक अत्यंत क्रियाशील होते हैं। जब छोटी छोटी समस्याएं होती हैं तो बालक भी उसको हल करने के लिए एड़ी चोटी का जोड़ लगाता है। इसीलिए कहते हैं ना इसमें बालक क्या होता है, अत्यंत क्रियाशील रहता है। आगे, इस विधि इस विधि में बालक को अनुसंधान के प्रति आकर्षित किया जाता है। इस विधि में बालक को अनुसंधान के प्रति आकर्षित किया जाता है। कहने का मतलब फ्रेंड कि छोटी छोटी समस्याओं के प्रति हल खोजने के लिए उसको आकर्षित किया जाता है। जब भी वो छोटी छोटी समस्याओं का हल खोजेगा तो उसमें एक अनुसंधान की प्रवृत्ति जागृत होगी, मैं समस्याओं के लिए नए हल खोज सकता हूँ। आगे, इस विधि में अर्जित ज्ञान स्थायी होता है। जब बालक खुद से प्रयास करके समस्याओं का हल खोजता है और हल खोजने में वो सफल हो जाता है तो उस विधि द्वारा, मतलब इससे प्रयास द्वारा उसको जो ज्ञान प्राप्त होता है वह अस्थायी होता है, अर्थात वह उसके मस्तिष्क में अनियमित समय के लिए जो है विद्यमान हो जाता है। कभी भी उसी प्रकार की समस्या यदि उसके सामने प्रकट होती है तो तत्काल वह उसका उत्तर देकर उस समस्या का समाधान कर लेता है। इसलिए कहते हैं ना, इस विधि में जो अर्जित ज्ञान होता है वह बिल्कुल अस्थायी होता है, क्योंकि इस विधि में बालक बालक जो है स्वयं जो है मतलब क्या है, स्वयं समस्याओं का समाधान करता है। आगे इसके दोष के बारे में भी पढ़ लेते हैं, क्योंकि दोष के द्वारा ही यह कंप्लीट होगा, तो दोष को पढ़ना बेहद ज़रूरी है, तो दोष के बारे में पढ़ लेते हैं। चलिए, विश्लेषण का कार्य कठिन होता है। जी हाँ फ्रेंड, दोष के बारे में पढ़ रहे हैं हम लोग। तो पहला है कि विश्लेषण का कार्य कठिन होता है, अतः छोटे छोटे बालकों को यह विधि प्रभावशाली, छोटे छोटे बालकों के लिए यह विधि प्रभावशाली नहीं होती। क्योंकि फ्रेंड क्या होता है, हम छोटे छोटे बच्चों के द्वारा छोटे छोटे बच्चों की यदि कक्षा में जा रहे हैं तो हम इस विधि का प्रयोग नहीं कर सकते, क्योंकि इस विधि के द्वारा उनको शिक्षण समझ में नहीं आएगा। क्योंकि आप नियम या सिद्धांत को छोटे छोटे हिस्सों में कहाँ बांट पाएंगे, जहाँ बच्चे का बोध स्तर थोड़ा सा अच्छा हो, मतलब वो चीज़ों को समझ पा रहा है। ऐसा नहीं कि कक्षा एक का बच्चा है और वहाँ जाकर आप जो है भिन्न का नियम पढ़ा रहे हैं, पहले नियम ही बता दे रहे हैं और छोटे छोटे हिस्सों में को भिन्न ही पढ़ाना शुरू कर दें तो नहीं समझ पाएगा। वह केवल अपने स्तर तक की चीज़ें समझ पाएगा, उससे ऊपर की चीज़ें नहीं समझ पाएगा। तो इसलिए कहते हैं कि छोटे स्तर के कक्षाओं के लिए यह विधि उपयुक्त नहीं है। यह इसका पहला नंबर एक दोष है। दूसरा, इस विधि में समय अधिक लगता है। जब हम क्या है समस्याओं को छोटे छोटे हिस्सों में बांटेंगे तो उसका हल खोजने के लिए समय भी पर्याप्त लगेगा। मतलब क्या है कि छोटी छोटी समस्या है, छोटी छोटी समस्याओं का छोटा छोटा हल खोजा जाएगा तो समय लगेगा, ठीक है। इसलिए कहते हैं कि ये टाइम टेकिंग होता है। अगला, इस विधि में बालक अधिक ऊर्जा खपत करनी होती है। मतलब छोटी छोटी समस्या, मतलब छोटी छोटी समस्याओं का आप हल खोजेंगे तो जब समस्या का हल खोजते हैं तो ऊर्जा लगती है, तो उसमें क्या है, इसलिए अधिक ऊर्जा इसमें लगेगी। मतलब क्या है कि ज़्यादा, मतलब ज़्यादा समय बच्चों को देना पड़ेगा। एक उसी समस्या को अगर काफ़ी हिस्सों में बांट दिया जाएगा, समस्या एक है लेकिन उसको कई पार्ट में हम लोग डिवाइड कर देंगे तो एक ही समस्या के लिए कई प्रकार से बच्चों को प्रयास करना पड़ता है। इस प्रकार इस प्रयास के दौरान उसकी ऊर्जा का ह्रास होता है, मतलब काफ़ी बार उसको ऊर्जा लगानी पड़ती है, काफ़ी प्रयास उसको करना पड़ता है। यह एक अपूर्ण विधि है। जी हाँ फ्रेंड, यह एक अपूर्ण विधि है। कहने का मतलब फ्रेंड क्या है, यह पूरी तरीके से पूर्ण विधि नहीं है कि इसके बाद और किसी विधि के बारे में सोचा जाए। इसलिए क्योंकि क्या होता है ना कि हर विधि क्या कोई ना कोई काट विधि जरूर होती है, तो यह भी क्या एक तरीके से अपूर्ण विधि है जिसके जिसको पूर्ण करने के लिए एक और विधि के बारे में हम लोगों को पढ़ना होता है। तो ये था फ्रेंड आज का आपका क्लास जिसमें हम लोगों ने डिस्कस किया है।
निगमन विधि के बारे में, विश्लेषण विधि के बारे में, इनके महत्वपूर्ण पॉइंटों के बारे में डिस्कस किया है। एक बार हम लोग फिर से जो है थोड़ा सा विश्लेषण विधि के बारे में डिस्कस, क्योंकि ये इंपॉर्टेंट है, एक बार इसको डिस्कस कर लेते हैं, हल्का सा ओवरव्यू ले लेते हैं, सरसरी निगाह से इसका रिवीजन कर लेते हैं। चलिए उसके बाद इस क्लास को समाप्त करते हैं, उसके बाद अगली विधि को अगले क्लास में हम लोग पढ़ेंगे। चलिए विश्लेषण विधि के बारे में हमने देखा क्या है कि विश्लेषण विधि का सबसे पहले आप अर्थ समझिए। अगर इतनी लाइन आपने समझ लिया तो आप पूरे तरीके से विश्लेषण विधि को समझ गए। क्या समझना है आपको कि विश्लेषण विधि किसी समस्या को छोटे छोटे भागों में विभक्त करके विश्लेषण कर उसके हल करने का प्रयास किया जाता है। ठीक है, यह रेखागणित, अंकगणित और बीजगणित की समस्याओं का हल खोजने के लिए विश्लेषण विधि का प्रयोग किया जाता है। इसमें क्या करते हैं फ्रेंड, ज्ञात से अज्ञात की ओर चलकर समस्या का समाधान करने का प्रयास करते हैं। इतनी बातें यदि आपने समझ लिया तो आपने पूरे विश्लेषण विधि को समझ लिया। आई होप आप समझ गए होंगे, क्योंकि हमने इसको बहुत अच्छी तरीके से आपको समझाया है। आगे इस विधि में हम क्या करते हैं, छात्र को स्वयं स्वयं इस बात की इस बात का मतलब अवगत कराते हैं कि वो स्वयं खोज करे और समस्याओं का समाधान करे। किसी भी समस्या को का हल खोजने के लिए कौन कौन सी बातें उसको ध्यान में रखनी है, ये बातें भी हम उसको बताते हैं कि तभी वह समस्याओं का समाधान करेगा। उसके बाद इसके महत्व के बारे में हमने देखा था। महत्व क्या क्या था कि यह तार्किक और वैज्ञानिक विधि है, यह वैज्ञानिक दृष्टिकोण पैदा करती है, यह बालक को अत्यंत क्रियाशील बनाता है। ठीक है, ये कुछ महत्वपूर्ण इसके जो है गुण थे। उसके बाद कुछ और भी बातें थी इसमें कि यह बालक को अनुसंधान के प्रति जो है प्रेरित करता है, इससे अर्जित जो ज्ञान होता है बालक में अस्थायी होता है, और यह बालक में स्वयं समस्या का हल खोजने का जो है, स्वयं समस्या का हल हल खोजने का जो है एक कह सकते हैं जो प्रवृत्ति है वह बालक में विकसित करता है। आगे इसके दोष भी कुछ थे, हमने दोष भी देखा था, क्योंकि बिना दोष पढ़े यह विधि जो है कंप्लीट नहीं होगी। विश्लेषण कार्य कठिन होता है, यह हर हर स्तर के बच्चे इस विधि से नहीं पढ़ सकते, यह इसका पहला दोष है। अगला, समय की इसमें ज़्यादा खपत होती है, मतलब अधिक समय लगता है। तीसरा, यह अधिक अधिक ऊर्जा और अधिक श्रम के द्वारा इस समस्या इसमें शिक्षण विधि का कार्य किया जाता है। और एक यह अपूर्ण विधि है क्योंकि इसमें सभी प्रकार के बच्चों को इस इस विधि द्वारा सभी प्रकार के बच्चों का शिक्षण नहीं कराया जा सकता, इसलिए एक अपूर्ण विधि है। तो ये था फ्रेंड आज का आपका क्लास, जिसमें हम लोगों ने निगमन विधि और विश्लेषण विधि के बारे में डिटेल में पढ़ा, डिटेल में समझा। आई होप आपको क्लास पसंद आया होगा। मिलते हैं अगले क्लास में, तब तक के लिए best of thank you, good bye.